अयोध्या मामला फैसले पर राखी सावंत ने वीडियो में दिया बयान फी एम मूदी के बारेक कही ये बार अयोध्या विवाद मामले पर सुप्रीम कोट ने शनिवार को एतिहासिक फैसला सुनाया पांच जजों की समवेदानिक पीट ने 40 दिनों की सुनवाई के बार विवादिक जमीन पर रामलला के हक में निर्णलिया साथ ही मुस्लिमों को मस्जद के लिए 5 एकर जमीन देने का आदेश दिया इस फैसले पर कई बॉलिवुट सितारों के आलावा राखी सावंत का भी बयान आ गया है राखी सावंत ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया है इसमें वो एक दुलहम की तरह सजी धजी नजर आ रही है वीडियो में राखी कह रही है हिंदुस्तान के लोगों को बढ़ाई सभी ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का समान किया मुसल्मान भायों ने भी साथ दिया जिससे मैं बहुत खुश हूँ मैं पिये मोदी और अपने देश पर गर्व महसूस कर रही हूँ सालों पुराना ये विवाद अब सुलज गया है अगर ऐसे ही हम सब हिंदु, मुसलिम, सिख और इसाई दर्म के लोग शान्ती पूर्ण तरीके से रहेंगे तो विदेश में भी हिंदुस्तान का नाम होगा बता दें कि इस से पहले सल्मान खान के पिता सलीम खान का वायान भी आया था सलीम खान ने कहा कि अयोधिया में मुसलिमों को दी जाने वाली पांच एकर भूमी पर स्कूल बनाया जाना चाहिए उन्होंने मुस्लिम समधाय से अपील करते हुए कहा कि मुहबबत जाहे करिये और माप करिये अब इस मुद्दे को फिर से मत कुरे दिये यहां से आगे बढ़िये मुस्लिमों को सलहा देते हुए सलीम खान ने कहा कि अब इस मामले पर बात ना कर बुनियादी समस्याओं पर चर्चा करनी चाहिए मुस्लिमानों को स्कूल और अस्पताल की जरूरत है अयोध्या में मस्जिद के लिए मिलने वाली पांच एक अड़ जगे पर कॉलेज बने तो बेहतर होगा नमाज तो ट्रेन, प्लेन कहीं भी पढ़ी जा सकती है अगर 22 करोड मुस्लिमों को अच्छी शिक्षा मिलेगी तो इस देश की बहुत सी कमिया खत्म हो जाएंगी